नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में उपनाम। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जो इंपॉर्टेंट उपनाम है, चाहे वो स्थानों के हैं चाहे व्यक्तियों के हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को पता है कि हिमाचल प्रदेश जीके का अभी रोल जो वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है। बहुत सारे प्रश्न यहाँ से आएंगे। Himachal Pradesh public service commission का जो पहला पेपर है उसमें थर्टी क्वेश्चन आएंगे। तो दोस्तों होता क्या है कि हम लोग पूरी किताबें पढ़ लेते हैं, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं, जब वहां से प्रश्न पूछे जाते हैं तो वो पेपर हम लोग उसे अच्छे तरीके से अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो आ, मकसद रहेगा वो हम लोग जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं दोस्तों उनको ही डिस्कस करेंगे। तो आज ये पहला वीडियो होगा। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश की छोटी काशी या फिर मिनी बनारस किससे कहा जाता है। तो दोस्तों ये मंडी को कहा जाता है, हिमाचल प्रदेश मंडी को कहा जाता है, छोटा काशी या फिर मिनी बनारस। दोस्तों अगर आप लोग बनारस की बात करेंगे, वाराणसी की बात करेंगे या छोटी काशी की बात करेंगे तो वो यूपी में है और यूपी में भगवान शिव का मंदिर है। उसी प्रकार से दोस्तों हिमाचल प्रदेश में जो छोटी काशी है उसे मंडी को कहा जाता है। इससे दोस्तों आपकी रिवीजन भी हो जाएगी। हिमाचल प्रदेश का अजंता, दोस्तों आपने अजंता की गुफाओं के बारे में पढ़ा है जो कि महाराष्ट्र में है। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश का यहाँ पे अजंता पूछा है। अजंता जो है वो दोस्तों ताबो में है। ताबो कहाँ पे है? लाहौल स्पीति में। तो ये भी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। हिमाचल प्रदेश का एलोरा किसे कहा जाता है? तो हिमाचल प्रदेश का जो दोस्तों एलोरा है वो मसरूर रॉककट टेम्पल को कहा जाता है, मसरूर रॉककट मंदिर को कहा जाता है, जो कहाँ पे है? वो कांगड़ा में है। तो ये भी प्रश्न आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। हिमाचल प्रदेश में चौरासी मंदिरों की भूमि किसे कहा जाता है? तो हिमाचल प्रदेश में अगर चौरासी मंदिरों की भूमि की बात कहेंगे दोस्तों भरमौर चंबा को कहा जाता है। दोस्तों जब आप लोग मणिमहेश की जब यात्रा स्टार्ट होती है तो जब आप ब्रह्माणी माता की माता की यात्रा करते हैं दोस्तों, उससे पहले आप लोगों को चौरासी मंदिरों का समूह वहां पे देखने को मिलता है। दोस्तों जब ब्रह्माणी माता की यात्रा करते हैं तो बहुत सारे जो यात्री होते हैं दोस्तों वो चौरासी मंदिर में विश्राम करते हैं और ये एक तरह से काफ़ी ज़्यादा हिमाचल के लिए प्राउड फील भी होता है कि जब पर्यटक यहाँ पे आते हैं तो काफ़ी ज़्यादा उनको इनकम भी होती है। तो ये चौरासी मंदिरों का दोस्तों अगर आप लोग देखेंगे तो कई बार ऐसे भी पूछा जाता है कि डल झील कहाँ पे है, मणिमहेश झील कहाँ पे है, तो दोस्तों वो चंबा में है, भरमौर में है। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, देवताओं की घाटी किसे कहा जाता है दोस्तों? तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देवताओं की घाटी अगर आप बात करेंगे कुल्लू को कहा जाता है। दोस्तों देवभूमि जो है वो हिमाचल प्रदेश को कहा जाता है और देवभूमि दोस्तों हिमाचल प्रदेश के साथ साथ उत्तराखंड को भी कहा जाता है। तो ये भी प्रश्न आपके पास काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात करेंगे दोस्तों छोटा तिब्बत। दोस्तों छोटा जो तिब्बत है ये लाहौल स्पीति जो डिस्ट्रिक्ट है इसे कहा जाता है, लेकिन यहाँ पे जो कंफ्यूजन क्रिएट होती है वो कहाँ पे होती है? छोटा लहासा। छोटा लहासा या लिटिल लहासा किसे कहा जाता है दोस्तों? छोटा लहासा या लिटिल लहासा अगर आप बात करेंगे तो वो मैक्लोडगंज को कहा जाता है। दोस्तों छोटा लहासा, लिटिल लहासा ये मैक्लोडगंज धर्मशाला में कहा जाता है। दोस्तों मैक्लोडगंज धर्मशाला में दलाई लामा का मंदिर है, अगर आप वहां पे देखेंगे तो वहां पे उनका निवास स्थान है। हिमाचल प्रदेश का छोटा मुरादाबाद किसे कहा जाता है? हिमाचल प्रदेश में छोटा मुरादाबाद गंगत जो कि कांगड़ा में पड़ता है, पठानकोट के नजदीक। दोस्तों जो छोटा मुरादाबाद, अगर मुरादाबाद की बात करेंगे तो ये यूपी में पड़ता है और गंगत की जो छींज है वो काफी ज्यादा फेमस है।
हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी गांधी एवं पहाड़ी बुलबुल किसे कहा जाता है? दोस्तों हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी गांधी एवं पहाड़ी बुलबुल किसे कहा जाता है? दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे पहाड़ी गांधी की बात करेंगे तो ये जो नाम था ये आप लोगों को पता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था। और पहाड़ी बुलबुल की बात करेंगे तो ये सरोजिनी नायडू ने दिया था। पहाड़ी गांधी दोस्तों कैसे कोरिलेट करेंगे आप लोग इस चीज़ को, जैसे कि जो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो थे वो महात्मा गांधी के काफ़ी क्लोज थे, तो इस तरह से पहाड़ी गांधी और पहाड़ी बुलबुल जो सरोजिनी नायडू थे उन्होंने नाम दिया था। पर किसे दिया था दोस्तों? ये नाम दिया था बाबा कांशीराम, जो कि देहरा गोपीपुर से हैं। और इन्होंने शपथ ली थी कि जब तक भारत को आज़ादी नहीं मिल मिल जाएगी तब तक ये काले कपड़े पहनेंगे। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों इस तरह से आपकी रिवीजन भी हो रही है। दोस्तों यहाँ पे हमने पढ़ा पहाड़ी गांधी के बारे में, लेकिन यहाँ पे प्रश्न बनता है कि हिमाचल प्रदेश में सीमांत या फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है? दोस्तों ये कहा जाता है बजूराम को, ठीक है। बजूराम को हिमाचल प्रदेश का सीमांत गांधी या फ्रंटियर गांधी कहा जाता है। लेकिन अगर आप लोग इंडिया की बात करेंगे तो गफार अब्दुल गफार को दोस्तों कहा जाता है। हिमाचल प्रदेश के महर्षि किसे कहा जाता है? हिमाचल प्रदेश के महर्षि निकोलस रोरिक को कहा जाता है। ये रूस से थे दोस्तों, और इन्हीं के नाम पर नगर में अगर आप लोग देखेंगे तो रोरिक आर्ट गैलरी भी है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस भी है। यहाँ पे इन्होंने पाँच हज़ार से ऊपर दोस्तों हिमालय में चित्र बनाए थे। ये कहाँ के निवासी थे, ये प्रश्न भी पूछा जाता है, तो ये रूस के निवासी थे। हिमाचल प्रदेश के कविराज किसे कहा जाता है? दोस्तों हिमाचल प्रदेश के कविराज पंडित पद्मदेव को कहा जाता है। दोस्तों ये कहाँ से हैं? दोस्तों ये शिमला से हैं। खुम्ब नगरी या मशरूम सिटी कहाँ पर है? दोस्तों खुम्ब नगरी या मशरूम सिटी अगर आप बात करेंगे तो ये सोलन में है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे खुम्ब के लिए दोस्तों एक इन्वायरमेंटल चाहिए होता है, तो यहाँ पे काफ़ी सुटेबल जो वातावरण है वो मिल जाता है, तो इसलिए यहाँ पे भी ये प्रश्न जो वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अंगूरों की भूमि किसे कहा जाता है दोस्तों? सबसे ज़्यादा अंगूर कहाँ पे है? दोस्तों यहाँ पे अंगूरों की भूमि की बात करेंगे तो वो किन्नौर में है। किन्नौर कहाँ पे है? किन्नौर की वो कौन सी जगह है? रिब्बा में। दोस्तों किन्नौर कहाँ पे पड़ता है? दोस्तों किन्नौर जो है वो पूर्व दिशा में पड़ता है। अगर आप लोग हिमाचल प्रदेश का मैप देखेंगे तो किन्नौर इस तरफ जो अब आप लोगों को देखने को मिल सकता है। आड़ू की घाटी या पीच वैली दोस्तों सिरमौर में है। आड़ू की घाटी या पीच वैली कहाँ पे है? सिरमौर। सिरमौर कहाँ पर? राजगढ़ में। मिनी स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है दोस्तों? चंबा खजियार को। और दोस्तों ये 160 नंबर पे है। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो ये भी काफ़ी ज़्यादा जो वो फेमस प्लेस है। विश्व का प्राचीनतम लोकतंत्र कहाँ पे है? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। विश्व की जो प्राचीन डेमोक्रेसी की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा सबसे पहले अगर आप लोग डेमोक्रेसी की बात करेंगे तो कुल्लू मलाना में, कुल्लू में मलाना में दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत का सेब राज्य, दोस्तों भारत का सेब राज्य हिमाचल प्रदेश को कहा जाता है। अगर आप लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में शिमला और कुल्लू में काफ़ी ज़्यादा सेब होते हैं। और अगर आप लोग बात करेंगे चंबा में भी सेब जो उनका भी उत्पादन किया जाता है। दोस्तों उदयमान भारत का नया मंदिर किसे कहा जाता है? भाखड़ा डैम को कहा जाता है। और ये किसने कहा था कि उदयमान भारत का नया मंदिर भाखड़ा डैम जो है ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था।
अब यहाँ पे कुछ उपाधियां दी गई हैं, इनको देखना भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वीर ए हिंद, दोस्तों वीर ए हिंद क्या है, ये उपाधि किसे दी गई थी? लेफ्टिनेंट सुखदेव चौधरी जो कि ऊना से थी, तो इनको आप लोगों ने याद करना है। शेर ए हिंद, शेर ए हिंद दोस्तों अगर आप लोग बात करेंगे शेर ए हिंद, तो यहां से हिंद और ह हरि सिंह, ठीक है, सरकाघाट जो कि मंडी में है। अब बात करेंगे नेक्स्ट की तरफ चलते हैं हम दोस्तों। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे तमगा ए शत्रुनाशक, दोस्तों तमगा ए शत्रुनाशक हमारे पास कौन है? तमगा ए शत्रुनाशक कैप्टन बख्शी प्रताप सिंह जो कि पालमपुर से थे। तमगा ए बहादुरी दोस्तों बहादुरी लेफ्टिनेंट अमरचंद जो कि हमीरपुर से थे। भाई जी किसकी उपाधि है? भाई जी दोस्तों हृदयराम मंडी से इनकी उपाधि है, भाई जी इनको कहा जाता है। फील्ड मार्शल किसे कहा जाता है दोस्तों? फील्ड मार्शल की बात करेंगे तो सतमहाजन को कहा जाता है जो कि नूरपुर से है। पहाड़ों की रानी दोस्तों या फिर पहाड़ियों की रानी ये किसे कहा जाता है? शिमला को कहा जाता है। लेक ऑफ मून ये कि, ये किसे कहा जाता है दोस्तों? लेक ऑफ मून जो वो चंद्रताल झील को कहा जाता है और ये लाहौल स्पीति में है। तो इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने काफ़ी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन थे जो आपके पेपर में आने की जिनकी पूरी संभावनाएं बनी रहती है, तो दोस्तों उनके बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। तो इनको आप लोगों ने अच्छे तरीके से रिवाइज करना है। अगर आपके पास कोई भी बुक है दोस्तों वहां पे भी आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पे आप लोग रिवीजन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।